नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आप सबको पता है कि आपका cgpdtm का इंटरव्यू 1 अप्रैल 2024 को कंडक्ट होने जा रहा है। इसी सिलसिले में आज हम डिस्कस करेंगे टॉप 50 क्वेश्चंस विद आंसर्स। आपके इंटरव्यू में पूछे जाने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। देखिए, पहली चीज़ ये समझिए कि जो आपका इंटरव्यू है 100 मार्क्स का है। आप कोशिश करिएगा कि एटलीस्ट जो इंटरव्यूअर है वो आपको सिक्सटी फाइव, सिक्सटी परसेंट से सेवेंटी परसेंट, सेवेंटी फाइव परसेंट तक मार्क्स दे। ठीक है, ऐसा मत करिएगा कि बिल्कुल ही ख़राब करके आ जाइएगा, पता चला 40 मार्क्स आया, 30 मार्क्स आया, वो अच्छा स्कोर नहीं है। 60 से 70, 55 प्लस भी अगर आपका है तो मेरे हिसाब से ठीक है, लेकिन 60 से 70 की रेंज में रहेंगे तो एक अच्छा स्कोर है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ समझने वाली ये है कि जो आपका ये 100 मार्क्स का जो आपका ये इंटरव्यू है, 100 मार्क्स का जो आपका इंटरव्यू है, इसमें देखिए आपका क्या चीज़ है। सबसे पहली चीज़ है आपका डोमेन, मतलब कि जो आपका सब्जेक्ट है। ठीक है, डोमेन टेस्ट हो गया आपका, आईपीआर हो गया, CURRENT AFFAIRS हो गया, जनरल नॉलेज हो गया। ये जो आपकी चीज़ें हैं इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आपका पूछा जाएगा 70 टू 80%। बाकी 20% में सिर्फ आपका एचआर राउंड होगा, मतलब कि जिसमें क्या पूछा जा सकता है। अब देखिए बहुत सारे कैंडिडेट्स हैं जिनको ये प्रॉब्लम होती है, वो बार बार इनको सर मैं इसका क्या आंसर करूँ, इसका क्या आंसर करूँ। देखो मैंने आपको क्या बोला, डोमेन अगर सब्जेक्ट की नॉलेज आपको तगड़ी नॉलेज है, बहुत अच्छी नॉलेज है आपको, तो आपको फोकस उसी पे करना है। देखिए ये सब चीज़ें वो इग्नोर कर देते हैं। अगर आपने मान लीजिए सपोज आप नहीं बोल पा रहे हैं, बोलने में हिचकिचा रहे हैं, आप क्लियर कट आंसर दीजिए, सीधे बोलिए कि मुझे नहीं आता, दैट्स इट. गोल मोल उनको मत घुमाइए, इंटरव्यूअर हैं, उनको अच्छा खासा एक्सपीरियंस है, क्लियर बोलिए मुझे नहीं आता। तो 80% तो आपका पूरा फोकस करेंगे डोमेन टेस्ट आईपीआर पर। अगर वो आपने उनको कॉन्फिडेंस में लेके ज़बरदस्त आंसर दे दिया तो आप मानिए आपका स्कोर अच्छा आएगा। और ये सब छोटी मोटी चीज़ें आप नेक्स्ट 5 इयर्स में अपने आप को कहाँ देखते हो, ये हर कोई हर जगह पूछा जाता है, ठीक है ना। तो ये सब सारी चीज़ें इग्नोर हो जाती अगर आपका सब्जेक्ट टेस्ट या आईपीआर में आपने अच्छा परफॉर्म कर दिया। तो यहाँ पर क्या है, इसमें क्या वही आपके गिने चुने question, tell me about yourself, where do you see in your yourself in next 5 years, और इसके अलावा what motivated you to appear in this, why do you want to join the this organisation, what are your strengths and weakness, इस तरह के जितने भी क्वेश्चन हैं ये सब एचआर राउंड में आ जाते हैं। तो ये आपका क्या है, लेकिन ऐसा मत करिएगा कि आप बिल्कुल भी कुछ बोल के ही मत आए। थोड़ा थोड़ा आप अपने तरीके से अपने एंड से जैसे चाहें वैसे प्रिपेयर कर सकते हैं और सिंपल लैंग्वेज में एकदम बात करिए। नहीं समझ में आ रहा क्लियर बोल दीजिए, मैं नहीं बोल पा रहा हूँ या मुझे नहीं आता, दैट्स इट. लेकिन बी ऑनेस्ट, एकदम ईमानदारी से आंसर कीजिए और उसका फ़र्क पड़ता है आपके रिजल्ट पर, ठीक है। अब एक दो क्वेरी और आई थी कि डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन कब होगा, क्या होगा, तो जिस दिन आपका इंटरव्यू होगा उसी दिन आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा इंटरव्यू के साथ। क्या क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए, मेरा एक ये कैटेगरी से बिलोंग करता हूँ और मेरा स्टेट गवर्नमेंट का बना हुआ है, इस फाइनेंशियल ईयर का है, ये सारी चीज़ें जो आपका इंटरव्यू कॉल लेटर आएगा ना उसमें सारी चीज़ें मेंशन होगी, तब आप उसको ध्यान से देख लीजिएगा। चलिए अभी आगे हम बात करते हैं। देखिए ये सब तो मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। अब ये हमारा इसमें मैंने कुछ आपको मेंशन किया हुआ है क्या क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें। Before going to appear in interview kindly read patent act, copyright act, trademark act, design act, geographical indications, GATT, TRIPS, W I P O, international treaties and national I P R policy twenty two thousand sixteen. अगर मान लीजिए आपको ये पूरा नहीं पढ़ना है तो देखो भाई, patent act, copyright act, trademark act most important है और डिज़ाइन एक्ट, इनको ज़रूर पढ़िएगा, और इसके साथ साथ नेशनल आईपीआर पॉलिसी। बाकी आप अगर चाहें स्किप करना चाहें तो स्किप कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर ऑफिस ऑफ cgpdtm जो जो इम्पोर्टेंट इनके आपके हेडक्वार्टर्स हैं, कहाँ कहाँ पर ऑफिस है, वो सब कुछ यहाँ पर मेंशन है। इसके अलावा देखिए यहाँ पर मैंने आपको बताया हुआ है कि इनका क्या प्रोसेस होता है, कैसे ये किसी भी एप्लीकेशन को एग्जामिन करते हैं, ठीक है, वो थोड़ा सा हाईलाइटेड करके लिखा हुआ है। अब देखिए सबसे पहला क्वेश्चन आता है टेल मी अबाउट योरसेल्फ। देखो दोस्तों ये जो आपको बताना है इसमें आपको क्या करना है, इसमें एटलीस्ट सेवेंटी परसेंट पोर्शन आपका क्या होना चाहिए, आपका होना चाहिए स्किल्स, आपके फ्यूचर गोल्स, ठीक है, इस पर फोकस रहना चाहिए। बाकी थर्टी परसेंट में आप आपको अपना इनको जो है जो भी आपका एकेडमिक बैकग्राउंड है वो बता सकते हैं, बल्कि ट्वेंटी परसेंट में, ट्वेंटी का ट्वेंटी फाइव परसेंट, सिर्फ पाँच परसेंट में आपको अपना पर्सनल डिटेल्स बताना है, ठीक है ना। ये जो है आपको जितना कम रखेंगे उतना ही बेटर रहेगा। मेन चीज़ क्या है, आपको फोकस किस पे करना है, अपने स्किल्स पर, अपने फ्यूचर आपके गोल्स है, आपकी स्ट्रेंथ्स पर, इस पे आपको फोकस करना है। तो ज़्यादातर आंसर करिएगा वो यही होना चाहिए, ठीक है। पर्सनल डिटेल्स, मैं ये हूँ, मैं ये हूँ, मैं ये हूँ, ये सब आपको ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है। जितना इनफ है बताने के लिए, एक सिंपल सा एक लाइन में दो लाइन में आंसर, दैट्स इट, बस, इसके अलावा कुछ भी नहीं। तो पहला क्वेश्चन है टेल मी अबाउट योरसेल्फ, इसको अच्छे से प्रिपेयर करिएगा, इसका बहुत फ़र्क पड़ता है। उसके बाद मान लीजिए सपोज आपसे वो पूछ लेते हैं कि आप हमारा ऑर्गेनाइजेशन क्यों ज्वाइन करना चाहते हैं, इस तरह का question, what motivated you to appear for the CGPDTM patent. अब आप ये तो मत बोलिएगा कि मेरी, मैंने देखा इसमें सैलरी पैकेज मेरा छप्पन हज़ार एक सौ बेसिक पे, मुझे पैसे से बहुत प्यार है, मुझे लगा कि अरे इतनी अच्छी सैलरी है, गेस्टेड पोस्ट है, ग्रुप ए का जो है पोस्ट है, तो इसलिए मैं अपीयर होना चाहता हूँ। तो ऐसा आंसर मत करिएगा।
स्किल बेस्ड सिंपल सा आप आंसर इसका सीधा सीधा आंसर दे सकते हैं कि मैं बहुत पैशनेट हूँ टेक्नोलॉजी को लेकर के और मैं अपना कुछ इस तरह का मैं काम कर रहा हूँ। मैं सपोज़ मैं वेबसाइट क्रिएट करता हूँ, मैं कंटेंट क्रिएटर हूँ, मैं कंटेंट अपना क्रिएट करता हूँ। तो जब से मैंने अपना कंटेंट क्रिएट करना स्टार्ट किया तब से मुझे इसके बारे में पता चला कि मैं अपना कंटेंट को कैसे प्रोटेक्ट कर सकता हूँ, क्या क्या मेरे पास जो है उसके अगेंस्ट, उसके लिए मेरे पास प्रोटेक्शन के क्या क्या तरीके हैं। तब फिर मैंने जो है इस तरह का काम शुरू किया, फिर मेरा इंटरेस्ट आया, फिर आईपीआर से रिलेटेड मेरा इंटरेस्ट आया, फिर मैंने उसको पढ़ना शुरू किया और फिर उसके बाद मुझे लगा इससे रिलेटेड एग्जाम भी होता है तो क्यों ना मैं इस एग्ज़ाम की, इस तरह के आंसर्स आप कर सकते हैं। ऐसा मत करिएगा कि सैलरी इतनी है इतनी है इस वजह से मैं, और गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है, मेरे चाचा वहाँ जॉब करते हैं, मेरा ये दोस्त करता है, मेरा वो करता है, इसलिए मैं अपीयर होना चाहता हूँ, ऐसे आंसर मत करिएगा क्योंकि पढ़े लिखे हैं, <clears throat> ग्रुप ए का पोस्ट है तो इस तरह के आंसर मत करिएगा। बहुत से कैंडिडेट्स आते हैं इस तरह के आंसर करते हैं, ऐसा करने की ज़रूरत नहीं। अब जो इंपॉर्टेंट आते हैं आपके डोमेन से रिलेटेड क्वेश्चंस, बहुत इंपॉर्टेंट है, इनको ज़रूर पढ़िएगा। Question number three, what is the role of IP in economic and cultural development of the society. ठीक है। Question number four, describe IP governance. ये होता क्या है आईपी गवर्नेंस, पूरा यहाँ पर लिखा हुआ है, आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा, ठीक है, प्रिपेयर कर लीजिएगा, इस तरह के क्वेश्चन आपके पूछे जा सकते हैं। इसके बाद है what is the citizenship amendment act, और एक क्वेश्चन ये भी है, ये भी इंपॉर्टेंट है, how do you see IP as a global indicator of innovation. एक चीज़ यहाँ पर आपको बोलूँगा, G I I global innovation index 2023, भाई ये आप पूरा पूरा अच्छे से पढ़ के जाना, ठीक है। इंडिया के कितने पेटेंट पिछले साल हुए थे, उसके पिछले साल कितना मतलब उन्होंने राइज किया, कितने परसेंट ग्रो हुआ, आपका पेटेंट हो गया, ट्रेडमार्क हो गया, कॉपीराइट, ये जो आप ये इंडेक्स का पीडीएफ डाउनलोड करेंगे उसमें सब कुछ मेंशन है, ठीक है। Question number six, what is the citizenship amendment act. मैंने आपको बोला अभी रिसेंटली न्यूज़ में आया है इसलिए ये इंपॉर्टेंट है, हो सकता है आपको इससे रिलेटेड पाँच छः क्वेश्चन पूछ लें क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है ये और रिसेंटली अभी आया है, ठीक है। What does the citizenship law do, तो ये तो आपके सारे क्वेश्चन इसी में आ जाएंगे अगर आप ये पूरा पढ़ लेंगे। What kind of visa does India issue to refugees, इसके साथ साथ how does India give visa to refugees, what are the problems faced by non Muslim refugees, is this law against Muslims. ये आप जब सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट पढ़ेंगे पूरा उसी में आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पर हो सकता है आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए, डिस्कस अ करंट नेशनल और international issue that interest you, तो आप वहाँ पर सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के बारे में पूरा आराम से इत्मीनान से डिटेल में बता सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा, explain the significance of the Indian constitution. Indian constitution के बारे में थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा, बहुत डिटेल में नहीं पढ़ना, थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा। What are your strengths and weakness, जो भी आपकी स्ट्रेंथ और वीकनेस है आप बता सकते हैं।
Describe a challenging situation you faced and how you handle it. कोई ऐसी सिचुएशन जब आपको लगा हो कि आपके ऊपर बहुत प्रेशर है और आपने उसको कैसे हैंडल किया हो, उस कोई ज़रूरी नहीं है कि आप ऑफिस से रिलेटेड ही वो जो है आप अपनी सिचुएशन बताएं, कहीं पर भी हो सकता है, किसी भी सिचुएशन में हो सकता है। मान लीजिए आपकी फैमिली में हो सकता है कुछ ऐसा प्रेशर है, आपको उसको कैसे हैंडल करना आता है, आपने उसको कैसे हैंडल किया, आप अपना वो एक्सपीरियंस शेयर कर सकते हैं, वो भी काम आएगा। इसके बाद है question number 16, discuss a recent government policy that caught your attention. यहाँ पर आप गवर्नमेंट की कोई भी पॉलिसी जो भी आपको लगता है आप उसके बारे में बता सकते हैं। आत्मनिर्भर भारत है, स्टार्टअप, बहुत सारी गवर्नमेंट्स की स्कीम है, जो आपको लगता है जो आपके लिए अच्छी है या जिसमें आपका इंटरेस्ट है आप वो बता सकते हैं। ठीक है, स्टार्टअप इंडिया के बारे में बता सकते हैं, आत्मनिर्भर भारत के बारे में बता सकते हैं। नेक्स्ट है what is the importance of Panchayati Raj system in India. ये ज़रूर पढ़िएगा, ये ज़्यादातर ये क्वेश्चन पूछा जाता है इंटरव्यू में, पंचायती राज सिस्टम, और ये इकोनॉमी से related. What is your take on the globalization of the economy. Question number 18, economy से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जा सकता है। How can India balance its economic growth with environmental sustainability. ठीक है, describe a book that has influenced your thinking. कोई भी एक ऐसी बुक जो आपने पढ़ी हो, नहीं पढ़ी तो आप क्लियर बोल दीजिए मैं बुक्स वगैरह इस तरह का नहीं पढ़ता हूँ। ठीक है, how can India address the issue of unemployment among youth. Unemployment बढ़ता ही जा रहा है, कैसे इंडिया उस इशू को एड्रेस करेगा, इसके बारे में आप अपने व्यूज़ रखिए, तो आपको ये आंसर देना होगा। इसके बाद what steps can be taken to ensure gender equality in India. क्या करना होगा हमें जेंडर इक्वालिटी के लिए। ठीक है, explain the concept of secularism, explain article 370। अब ये थोड़े थोड़े इस तरह के क्वेश्चंस हैं जो ऑलमोस्ट पूछ लिए जाते हैं, बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं पढ़ना है, मेन जो है वो है आपका डोमेन। ठीक है, describe the impact of climate change on India. Recent example आप दे सकते हैं बेंगलुरु वाटर क्राइसिस, इसके बारे में अच्छे से पढ़ लीजिएगा। ठीक है, इसके बाद देखिए what are the most innovative economies in 2023 global innovation index. भैया अच्छे से पढ़ लेना। What is patent, patent होता क्या है। How has the dynamics of patent filing changed in India's context. ठीक है, question number 28, what are the factors leading to patent application improvements. Question number 29, what are the challenges faced by innovators in the patenting process. इस तरह के क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, आपसे सिंपल ये नहीं पूछा जाएगा कि बताओ आर्टिकल आप उसका आपका सेक्शन जो है 23 क्या कहता है पेटेंट एक्ट का, ये नहीं पूछेंगे आपसे। आपसे यही पूछेंगे पेटेंट को हम किस तरह से और इम्प्रूव कर सकते हैं, क्या हम ऐसा कर सकते हैं कि हमारे पास और पेटेंट की एप्लीकेशन आए, या जो इनोवेटर्स हैं, जो क्रिएटर्स हैं, उनके लिए हम पेटेंटिंग प्रोसेस को और कैसे और आसान बना सकते हैं, इस पर आप अपने व्यूज़ रखिए। इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो इसलिए मैंने कुछ सैम्पल्स, कुछ बेसिक क्वेश्चंस दिए हैं ताकि आप उनको पढ़ के आइडिया लगा सकें कि किस तरह के क्वेश्चंस हमसे पूछे जा सकते हैं। Question number 30, What is the future trajectory of Indian patent filings, ठीक है। Question number 31, what do you mean by indirect infringement in patent, ठीक। Question number 32, what is copyright, copyright क्या होता है इसके बारे में पढ़ लीजिएगा। How many classes of copyright in India, कितनी क्लासेस हैं आपको ये पढ़ना होगा, ठीक है। मैंने ऑलरेडी आपको बोला ये सारी चीज़ें आप डिटेल में पढ़ लीजिएगा। What do you mean by fair use doctrine, ये सब आपको डिटेल में पढ़ना होगा, ये सारे एक्ट। अब ये सेक्शन वगैरह नहीं पूछेंगे, वो मेन चीज़ वही है कि आपसे ये सब सारी चीज़ें पूछेंगे कि बताइए हम और किस तरह से अपनी चीज़ों को और बेहतर कर सकते हैं ताकि हमारा और जो है हमारा धीरे धीरे इंडिया जो है स्टार्टअप में आगे आ रहा है, लोग इनोवेशन को लेकर के धीरे धीरे तरक्की होती जा रही है, आगे बढ़ते जा रहे हैं। पहले हमारे पेटेंट इतने आते थे, अब इतने रजिस्ट्रेशन होने लगे, कॉपीराइट को लेकर के लोग जागरूक हो गए, अवेयर हो गए हैं। हम और कैसे क्या तरीके अपना सकते हैं जिससे और उनको सबको अवेयर कर सकें, इस तरह के क्वेश्चन आपके इंटरव्यू में पूछे जाएंगे, ठीक है। Copyright registration, what is trademark, who can apply for a trademark, can registered trademark be removed from the register, yes, क्या तरीके हैं यहाँ पर लिखा हुआ है। Is the sound or smell registrable as a trademark? Can a registered user restrain the third party from using an identical or similar mark which is not registered? Question number 41, what is industrial design? अच्छा, यहाँ पर कुछ कुछ केस स्टडीज़ भी हैं जो भी मैंने आपको दिया है, जैसे आप देख सकते हैं कोका कोला वर्सेस बिस्लरी, ठीक है, ट्रेडमार्क का ये आपका केस था, वो मैंने आपको यहाँ पर मेंशन किया है। इसके बाद आप देखिए, ये देखिए एक और आ गया, एप्पल वर्सेस सैमसंग, ठीक है, ये डिज़ाइन को लेकर के केस किया गया था, वो मैंने यहाँ पर थोड़ा सा केस स्टडी आपको यहाँ पर मेंशन किया है। What is geographical indication, GI क्या होता है, ठीक है। अब जीआई में भी देखिए कुछ कुछ चीज़ें हैं, जीआई और एपिलेशन ऑफ ओरिजिन, इसमें डिफरेंस बताइए क्या होता है। GI trademark and traditional knowledge, इसमें डिफरेंस बताइए क्या होता है। What is the difference between GI trademark and traditional knowledge. अब देखिए यहाँ पर भी जीआई से रिलेटेड, जीआई से रिलेटेड एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल मैंने आपको दिया है, केस का आपको यहाँ पर मेंशन है, बंगला रसगुल्ला वर्सेस उड़ीसा रसगुल्ला, ठीक है, ये यहाँ पर मेंशन है। इसके अलावा what are the renowned trade secrets, कौन कौन से ऐसे ट्रेड सीक्रेट हैं, आप एग्जाम्पल देख सकते हैं, कोका कोला का एग्जाम्पल दे सकते हैं, गूगल का जो एल्गोरिदम है, डब्ल्यू डी फोर्टी का एग्जाम्पल दे सकते हैं, के एफ सी का एग्जाम्पल दे सकते हैं, ठीक है, ये सब सारे आपके क्या हैं, <clears throat> ट्रेड सीक्रेट्स हैं। What do you mind mean by traditional knowledge, traditional knowledge क्या होता है थोड़ा सा इसके बारे में पढ़ लीजिएगा। What do you mean by S I C L D registry, नेक्स्ट है what is the need for plant protection as an IP, क्या ज़रूरत है प्लांट प्रोटेक्शन की एज एन आईपी, आईपी के तौर पर, ठीक है। Which plant varieties can not be registered in India. और लास्ट क्वेश्चन है what is the duration of plant variety protection in India. इससे रिलेटेड मैंने आपको कुछ यहाँ पर केसेस दिए हुए हैं, पेप्सी का और साथ साथ Monsanto versus Nuziveedu seeds limited, ये दो इंपॉर्टेंट केस हैं जो मैंने आपको यहाँ पर स्पेशली मेंशन किया है, इनको भी अच्छे से पढ़ लीजिएगा। सो फाइनली ये कुछ बेसिक क्वेश्चंस हैं, कुछ सेलेक्टेड क्वेश्चंस हैं जो लिए हैं, जो हो सकता है कि आपके इंटरव्यू में पूछ लिए जाएं, लेकिन आपको चीज़ें समझ में आ गई हैं। अपनी चीज़ों को आज 15 तारीख हो गई है, 15 दिन आपके पास हैं, अभी भी अगर आपने इंटरव्यू के लिए प्रिपरेशन स्टार्ट नहीं करी तो आप कर सकते हैं। कुछ भी नहीं करना है कुछ ऐसा इसके लिए आप ये सोचेंगे कि कोई, अब बहुत सारे कैंडिडेट्स का मैसेज आया था कोई कोर्स लॉन्च कर दीजिए इसको लेकर, नहीं, इंटरव्यू के लिए कोई ऐसा सच हमारे पास कोर्स ना तो अवेलेबल है और ना ही हम इसके लिए कोई कोर्स ऐसा लॉन्च करने वाले। देखिए चीज़ क्या होती है, हम लोगों ने भी इंटरव्यू दिए हैं बट आज तक मैं कभी किसी इंटरव्यू कोर्स के लिए तो मैं आज तक अपीयर नहीं हुआ हूँ कि कहीं जा कर के मैं इसकी तैयारी करूँ इंटरव्यू के लिए, ऐसा नहीं है। हर जगह इंटरव्यू दिए हैं सब जगह और जा जा के उन्हीं से सीखा है कहाँ पे क्या गलती करी, अच्छा वहाँ पर वो बोल आए थे, अरे यार वहाँ हिंदी में बोल आए थे, वहाँ पे ऐसा नहीं करना चाहिए था, वहाँ पर थोड़ा सा ऊंची आवाज़ में बात कराए थे या डिबेट हो गया था, बहस हो गई थी, ऐसा नहीं करना चाहिए था, और मैंने थोड़ा सा वहाँ पर निगेटिविटी ले लिया था, मतलब कि एक तरह से उसको अदर वे में ले लिया था, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था, मुझे उसको पॉजिटिव चीज़ों को पॉजिटिव रखना चाहिए था। और ठीक है ना, वेल ड्रेस्ड होके जाइएगा, अच्छे से बढ़िया से एकदम मस्त इंटरव्यू दीजिए, कुछ ऐसा करने की ज़रूरत नहीं है। 15 दिन है, आप अपना बढ़िया रोज़ का रोज़ प्रिपेयर करिए, मिरर के सामने खड़े हो जाइए, अपने आप को बस उसके सामने रोज़ प्रिपेयर करिए।